इस video में मैं आपको दिखाऊंगा the souled store के Naruto signature low top sneakers और आपको बताऊंगा कि ये खरीदने लायक है या नहीं, तो इस video को एंड तक जरूर देखिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं रोहन और मैं आ गया हूं एक नए sneaker review video के साथ। तो video शुरू करने से पहले अगर आप आगे भी ऐसे ही स्नीकर रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस video को Like कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए रेगुलर कंटेंट बना सकूं। Souled Store एक पॉपुलर Indian ब्रांड है जिसने रिसेंटली अपना sneaker collection लॉन्च किया है और इस video में मैं आपको दिखाऊंगा उनके collection के anime based Naruto signature low top sneakers और उनका डिटेल रिव्यू दूंगा और आपको बताऊंगा कि आपको उन पर पैसे खर्च करने चाहिए या नहीं। और उसके बाद अगर आपको sneakers पसंद आते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दूंगा, तो आप वहां जाके उनको चेकआउट और परचेज कर सकते हैं। सबसे पहले पैकेजिंग की बात करें तो आपको ये शूज Souled Store के ब्राउन कलर के बॉक्स में मिलते हैं और इसके साथ आपको Souled Store का एक शू बैग और एक extra pair of matching laces free मिलते हैं, जो कि एक काफी कूल एडिशन है। लुक्स की बात करें तो अगर आप एक एनिमे फैन हो तो आपको ये शूज डेफिनेटली पसंद आने वाले हैं क्योंकि इनका डिजाइन Naruto से इंस्पायर्ड है और इसमें ब्लैक और ऑरेंज कलर्स यूज हुए हैं जो कि Naruto के प्राइमरी कलर्स हैं। इसका ऑरेंज कलर काफी ब्राइट है और वो ब्लैक को बहुत बढ़िया कॉम्प्लीमेंट करता है। और मैंने पर्सनली कभी Naruto नहीं देखा, फिर भी मैंने इन शूज को ऑर्डर किया क्योंकि मुझे इसका डिजाइन और कलर कॉम्बिनेशन काफी कूल लगा। इसके दोनों साइड में आपको जापानीज में Naruto उजुमाकी लिखा हुआ मिलेगा जो कि काफी कूल लगता है और इसके हील में आपको रेड कलर में Naruto का लोगो भी एम्ब्रॉयडर्ड मिलता है। उसके अलावा इन शूज में कहीं पे भी कोई ब्रांडिंग नहीं है, बस इसके इंसोल में आपको the souled store लिखा हुआ मिलता है जो कि पहनते टाइम दिखाई नहीं देगा। तो ओवरऑल लुक्स और डिजाइन वाइज ये शूज बहुत ही कूल है और इसका बेस कलर ब्लैक है तो आप इनको किसी भी आउटफिट के साथ बहुत इजीली मैच कर सकते हो। अब इसके अपर और मटेरियल की बात करें तो इसके अपर के मेजॉरिटी ब्लैक पार्ट में आपको स्वेड मटेरियल मिलेगा जो कि काफी बढ़िया और प्रीमियम quality का है। इसके अपर के ऑरेंज पार्ट्स में आपको पीयू लेदर मटेरियल मिलता है जो कि शू को शाइनी और ब्राइट लुक देता है। और इसके टो बॉक्स और साइड्स में आपको ब्लैक मैश मटेरियल मिलता है जो कि आपके पैरों को ब्रीदेबिलिटी प्रोवाइड करता है ताकि आपके पैरों में स्वेट कलेक्ट ना हो। ओवरऑल इसका मटेरियल काफी अच्छी quality का है और शू को बहुत लाइट वेट बनाता है और इसमें ज्यादा जल्दी कोई वेयर एंड टेयर देखने को नहीं मिलेगा। अब इस शू के ट्रैक्शन की बात करें तो इसमें आपको ऑरेंज कलर का सॉलिड रबर आउटसोल मिलता है जो कि काफी हार्ड है और ड्यूरेबल रहेगा। सोल के सेंट्रल पार्ट में आपको एक बेसिक ट्रैक्शन पैटर्न और छोटे ग्रूव्स मिलते हैं, लेकिन इसके एजेस में आपको ज्यादा फ्रीक्वेंट और डीप ग्रूव्स मिलते हैं जो कि आपको ज्यादातर सर्फेसेस पे बहुत अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करेंगे। ओवरऑल इसके सोल की quality काफी ड्यूरेबल है और ज्यादा जल्दी घिसेगी नहीं। अब इसके कुशनिंग सेटअप की बात करें तो आपको इसमें अराउंड एक इंच का कुशन मिलता है और अराउंड आधे इंच का एक सॉफ्ट इंसोल मिलता है जो कि आपके पैरों को लंबे टाइम तक कंफर्टेबल रखेगा। अब इसके fit की बात करें तो मैंने इस शू का साइज एट ऑर्डर किया है जो कि मेरे लिए एकदम परफेक्ट fit है। और ये शूज Souled Store के collection के बाकी शूज से थोड़े से नैरो हैं तो ये मेरे पैरों में ज़्यादा अच्छे से fit होते हैं। इसके एंकल में भी आपको अच्छी खासी पैडिंग मिलती है जो कि आपको अच्छा एंकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी और आपके पैरों को शूज में लॉक्ड इन रखेगी। ओवरऑल fit wise ये शूज काफी कंफर्टेबल है और आप इन शूज को किसी भी आउटफिट के साथ बहुत इजीली मैच कर सकते हो। अब फाइनली इन शूज के प्राइस की बात करें तो ये शूज the souled store की ऐप में rupees two thousand four hundred 99 में अवेलेबल है और उसके साथ टैक्स ऐड करके आपको इसमें थोड़ा ज़्यादा प्राइस पे करना पड़ेगा। इन शूज़ पे मेरा फाइनल वर्डिक्ट ये है कि डिज़ाइन और लुक्स वाइज ये शूज़ काफ़ी कूल हैं और quality में भी ये शूज़ बहुत ही प्रीमियम है। तो अगर आप एक एनिमे फ़ैन हो और एक बढ़िया लो टॉप स्नीकर ढूंढ रहे हो तो आपको डेफिनेटली इन शूज़ को परचेस करना चाहिए। फिलहाल इस video के लिए इतना ही, और अगर आपको ये sneakers पसंद आए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक दिया हुआ है, तो आप वहाँ जाके इनको परचेस कर सकते हो। और अगर आपको ये video पसंद आया हो तो इस video को Like कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही रेगुलर कंटेंट बना सकूँ। और आपसे मुलाकात होगी अगली video में, तब तक के लिए keep having fun, peace out.